नमस्कार, मैं राकेश मोहन सिंह और आप देख रहे हैं next nine news political byte. Rajasthan विधानसभा चुनाव अब सिर पर ही है और सभी पार्टियों की तैयारी तेज है। इसी बीच पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने बीजेपी और कांग्रेस के नेताओं को लेकर कई बड़े बयान दिए हैं। उन्होंने वसुंधरा राजे, अशोक गहलोत, सचिन पायलट और हनुमान बेनीवाल को नसीहत देते हुए कई बातें कहीं। सत्यपाल मलिक ने कहा कि वसुंधरा राजे के बिना बीजेपी का काम नहीं चलेगा, फिर भी पार्टी उन्हें आगे नहीं लाएगी। वहीं कांग्रेस के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व उप सीएम सचिन पायलट की लड़ाई पर सत्यपाल मलिक ने कहा कि ये दोनों नेताओं की निजी लड़ाई है, इस पर बोलना ठीक नहीं होगा, लेकिन अब दोनों को विवाद निपटाते हुए सुलह कर लेनी चाहिए। इतना ही नहीं, सत्यपाल मलिक ने क्लियर कर दिया कि वह किसी पार्टी में शामिल नहीं होंगे, लेकिन अच्छे उम्मीदवार का समर्थन जरूर करेंगे। राजस्थान में जाटों के अड़तीस विधायक हैं, लेकिन कोई मुख्यमंत्री नहीं बन पा रहा है। रामनारायण डूडी को भी समर्थन नहीं दिया गया, ऐसा क्यों? इस सवाल के जवाब में सत्यपाल मलिक ने कहा कि इसके लिए जाट लीडरशिप खुद ही जिम्मेदार है। आपको याद होगा, जब रामनिवास मिर्धा चुनाव लड़े तो केवल दो वोट से हारे थे और चार जाटों ने वोट क्रॉस किया था। ये लोग खुद ही गड़बड़ करते हैं। हरियाणा, पंजाब में किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं, अभी तक एमएसपी का मुद्दा क्लियर नहीं हुआ है। इस पर सत्यपाल मलिक ने कहा कि सरकार की नीयत ही नहीं है एमएसपी का मुद्दा सुलझाने की, क्योंकि एमएसपी क्लियर करने से अडानी को नुकसान हो जाएगा। उन्होंने हरियाणा में बड़े बड़े गोदाम बना दिए हैं। अब ये देखना है कि आगामी राजस्थान चुनाव में सत्यपाल मलिक किस करवट बैठते हैं। तब तक के लिए इस खबर में इतना ही। बाकी अन्य खबरों के लिए देखते रहिए next nine news political byte. धन्यवाद।